हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो जेवर में बनेगा देश का सबसे बड़ा हवाई जहाज़ों की मरम्मत करने वाला वर्कशॉप, होगी आर्थिक बचत। बड़ी अपडेट आ गई है आप सभी के लिए। हवाई जहाज़ों के इंजन की मरम्मत करने का काम ज़्यादातर सिंगापुर, श्रीलंका और दूसरे यूरोपीय देशों में कराया जाता है, लेकिन अब सरकार के इस कदम से एयर एविएशन कंपनियों को बड़ी राहत मिलेगी और आर्थिक रूप से बचत भी होगी, क्योंकि अब यमुना एक्सप्रेसवे के किनारे जेवर में बनने जा रहे एयरपोर्ट, ये देश का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है, आप लोगों को पता है, लेकिन इसके साथ ही यहाँ देश का सबसे बड़ा हवाई जहाज़ों की मरम्मत करने का वर्कशॉप एमआरओ यानी maintenance repairing repairing and overhauling hub भी बन रहा है। इसी के चलते जेवर एयरपोर्ट पर दो नहीं पाँच रनवे बनाए जाने का प्रस्ताव पास हुआ है। गौरतलब रहे अभी तक हवाई जहाज़ों के इंजन की मरम्मत का काम ज़्यादातर खास तौर से सिंगापुर, श्रीलंका और दूसरे यूरोपीय देशों में कराया जाता है, लेकिन अब सरकार के इस कदम से एयर एविएशन कंपनियों को बड़ी राहत मिलेगी। जानकारों की माने तो तीन रनवे, तीन और रनवे के निर्माण के लिए तेरह सौ पैंसठ एकड़ ज़मीन की ज़रूरत होगी। ज़मीन का अधिग्रहण करने के लिए यूपी सरकार ने कैबिनेट की बैठक में अपनी मंजूरी दे दी है। वहीं पहले चरण के निर्माण के लिए उनतीस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए की लागत आएगी और दूसरे चरण के निर्माण के लिए इकतीस हज़ार एक सौ चौदह करोड़ रुपए की लागत आएगी। दूसरे चरण के निर्माण की टेक्निकल फिजिबिलिटी रिपोर्ट यानी टीएफआर बनाने के लिए नियाल यानी नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने पीडब्ल्यूसी को ज़िम्मेदारी दे दी है। पीडब्ल्यूसी के मुताबिक नोएडा एयरपोर्ट के दूसरे चरण का निर्माण 2042 में शुरू हो जाएगा। ठीक है, दूसरे चरण का निर्माण। चलिए, आप सभी के लिए बड़ी अपडेट थी।